हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आप सबने दिवाली का त्यौहार कैसे मनाया, आपका त्यौहार कैसा रहा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज के इस ब्लॉग में हम आपको दिखाएंगे पूरा अपना फेस्टिवल कि हमने दिवाली कैसे मनाई है, कैसे हमारे यहाँ पूजा हुई है। तो आप सभी लोग हमारे वीडियो पर बने रहिएगा और हमें कमेंट ज़रूर करिएगा। तो देखिए ये हमारे गोवर्धन भगवान हैं। हमारे यहाँ शाम को पूजा होती है गोवर्धन जी की, तो शाम को हमने गोवर्धन रख दिए हैं। और देखिए अब शाम हो गया है तो दिए जलने जा रहे हैं, लाइटें सारी जल गई हैं। अब हम दिए जलाएंगे। हमारे घर के पास जो मंदिर है, हम सबसे पहले मंदिर में जाएंगे, दिए जलाएंगे। फ्रेंड्स, ये हमारा वीडियो गोवर्धन के दिन का है। दीपावली के दिन हम इतना ज़्यादा बिजी थे कि हमने कोई भी वीडियो अपलोड नहीं की है। मैंने आप लोगों को ये धनतेरस और भैया दूज का वीडियो हम आपके लिए लाए हैं, क्योंकि दिवाली के दिन हमें बहुत ज़्यादा काम था तो हम नहीं बना पाए हैं। देखिए बेटी हमारी है, बड़ी बेटी, जो कि पटाखे दगा रही है। ये देखिए ये बच्चे हैं सारे जो बाहर पटाखे चला रहे हैं, सभी मस्ती कर रहे हैं। ये दीपावली के दूसरे दिन का है, तो दिवाली के दिन कुछ ज़्यादा ही हलचल थी, आज थोड़ा कम है, आज थोड़ा सा सन्नाटा है। तो आज हमें भी ज़्यादा काम नहीं था, तो मैंने सोचा थोड़ा सा शूट कर लेते हैं आप लोगों के लिए। तो मैंने थोड़ा सा ही शूट किया है, बहुत ज़्यादा हम नहीं बना पाए हैं दीपावली की वजह से। दीपावली के दिन का कोई भी शॉर्ट नहीं है इसमें, हमने बिल्कुल भी दिवाली के दिन शूट नहीं किया है। तो ये देखिए बच्चे चटाई दगा रहे हैं, कैसे जला रहे हैं। बहुत ज़्यादा पटाखे हम आपको नहीं दिखाएंगे, बस एक दो पटाखे ही हम आपको दिखाएंगे। ये अनार हैं जो कि बच्चे जला रहे हैं और खुश हो रहे हैं। तो धनतेरस हमारा हो चुका है, धनतेरस का दिन हमारा निकल गया है और सुबह हो चुकी है। अब हम जा रहे हैं भैया दूज पे मम्मी के घर। तो हम थोड़ा जल्दी ही निकले हैं, करीब साढ़े दस बजे हम निकल गए हैं, क्योंकि पूजा हमको वहीं करनी है, इसलिए हम थोड़ा जल्दी गए हैं। घर पे हम पूजा नहीं करते हैं, हम हर साल अपनी मम्मी के साथ ही पूजा करते हैं, तो वहीं पे चले जाते हैं और मम्मी के साथ, भाभी के साथ पूजा करते हैं।
हम लोग आ गए हैं, ये देखिए छत पे भैया दूज बन गया है, मम्मी ने सुबह ही बना लिया है और हम सब लोग आ चुके हैं और अब पूजा शुरू होगी। साढ़े ग्यारह बजे हम लोगों की पूजा शुरू हुई थी। धूप भी हो गई है और ये हमारी छोटी सी देखो बिटिया रानी भी आज पूजा में बैठी हैं। पहली बार ये पूजा कर रही हैं, ये इनकी पहली पूजा है। तो बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि आज हमारी छोटी सी बिटिया भी पूजा करेगी। ये सो रही हैं, पूजा करेंगी अभी ये। हमारे यहाँ ऐसे ही पूजा होती है और ऐसे ही भैया दूज बनाया जाता है छत पे। बहुत सारे लोग छत पे बनाते हैं, मंदिर के सामने भी चौकी बनाई जाती है। बहुत सारे लोग आंगन में बनाते हैं। आपके, आपको जहाँ सुविधा लगे आप वहाँ पर इसी तरह से चौक बना करके पूजा की जाती है। हमारे यहाँ तो ऐसे ही होती है। तो देखिए हमारे यहाँ पूजा के स्थान पर सिलबट्टा और मूसर भी रखा जाता है, बेर और लटजीरा की डाल भी लाई जाती है जिसको हम लोग इधर उधर क्रॉस करते हैं। देखिए ऐसे ही सब लोग क्रॉस करते हैं। रुई से पगिया बनाई जाती है जो भाई के सर पे रखी जाती है। और मुझे तो लगता है सब लोगों के यहाँ ऐसे ही पूजा होती होगी, क्योंकि भैया दूज की पूजा तो हर जगह एक ही तरह से होती है। कहीं कहीं का रिवाज होगा दूसरी तरह तो मुझे नहीं पता है। फ़िलहाल हमने तो अभी तक ऐसे ही पूजा देखी है सब जगह। तो हमारे यहाँ ऐसे ही पूजा होती है। हम सब लोगों की पूजा लगभग होने वाली है। एक एक करके सब लोग अपनी अपनी पूजा कर लेंगी। भाभी हमारी अभी रह गई हैं, अभी वो भी सिल और मूसर को नांगेंगी। तो आप लोग देखिए एक एक बेर की पत्तियां भी तोड़ी जाती हैं हमारे यहाँ और उसके साथ गाना भी गाया जाता है। भैया गए हैं बेर तोड़े कटवा न लागे। तो हम सब लोग ऐसे ही गुनगुनाते हैं, गाते हैं। तो आपको थोड़ा सा सुना भी देते हैं हम।
लागे भैया गे तुरे कटवन लागे भैया गे बेर तुरे कटवन लागे।
तो आप लोगों ने सुन लिया और फिर हम लोग कहानी कहते हैं, सुनते हैं और उसके बाद हम लोग प्रहलाद को नहलाते हैं, उनको टीका लगाते हैं और उनको भोजन भी कराते हैं।
बटिया के तीतुर बटिया के तीतुर चुन गलियन के बीच वही गली आई है भैया हमारे मरी है धनुष चढ़ा।
देखिए आप लोग।
बटिया के तीतुर बटिया के तीतुर चुन गलियन के बीच वही गली आई है भैया हमारे मरी है धनुष चढ़ाए।
तो आपने देखा कि ये मूसर है जो कि हम अनाज कूटने में इस्तेमाल करते हैं। ये पहले हर घर में मिलता था, अब पता नहीं किसी के घर में होगा या बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो इसको जानते भी नहीं होंगे। तो जो लोग पुराने थे उनके सभी के, उन सभी के घरों में ये मूसर मिलता है, मिलेगा आपको। इससे अनाज कूटे जाते थे, धान की कुटाई होती थी, घर में महिलाएं इस धान कूटती थी और यही परंपरा हमारे यहाँ चली आ रही है आज भी। तो हम लोग ऐसे तो नहीं अनाज कूटते हैं, लेकिन भैया दूज पे हम इनका मान सम्मान करते हैं। आज भी हमारे यहाँ भैया दूज के दिन इनको नहलाया जाता है, टीका लगाया जाता है और इनको मिठाई भी खिलाई जाती है। तो देखिए हम लोग इस दिन इनको प्रहलाद का ही रूप मानते हैं। वैसे भी कहते हैं मूसर को प्रहलाद का रूप ही माना जाता है। तो ये हमारे प्रहलाद जी हैं, इनको हम लोगों ने भोजन करवा दिया है और अब इनको हम रख देंगे किनारे। इनसे हम लोगों ने सुपारी तोड़ी है जो कि भाई के पान में डाली जाती है। कहते हैं कि इस सुपारी को भाई के लिए जो पान पूजा में रखा जाता है वही पान अगर भाई खाते हैं तो उनके दांत मजबूत होते हैं और दांतों सम-, दांत से संबंधित कोई भी बीमारियां भाई को नहीं होती हैं। तो इसलिए हम लोग ये सुपारी जो रहती है, जब कूटते हैं मूसर से, वो भाई के पान में रख देते हैं जिसको भाई खाते हैं और उनके दांत अच्छे रहते हैं। तो देखिए हम टीका भी लगा रहे हैं, ये भाई हैं हमारे, उनको हम टीका कर रहे हैं। एक एक करके हम सब लोग टीका करेंगे। दो बहनें अभी आई नहीं हैं, हम दो लोग यहाँ पर मौजूद हैं। छोटी बहन तो घर ही पे है और हम भी सुबह जल्दी आ गए थे, तो हम सबसे पहले हम भी टीका लगा रहे हैं भैया को। भैया को अपने ससुराल भी जाना है तो हम उनको टीका लगा देंगे, मिठाई खिला देंगे और उसके बाद छोटी बहन भी आकर के पूजा कर लेगी, टीका कर लेगी। तो ये देखिए जो हम लोग रुई से जो पगिया बनाते हैं उसको हम लोग सर पे रखते हैं हैंकी के ऊपर। तो हमारे यहाँ इस तरह से बड़े ही विधि विधान से भैया दूज का पूजन किया जाता है। दिवाली, जमघट, धनतेरस हम लोग सब कुछ बहुत ही विधि विधान से करते हैं, बिल्कुल प्राचीन तरह से करते हैं, जैसे कि जो कि कहते हैं कि पारंपरिक होता है, हम लोग उसी परंपरा के अनुसार ही त्यौहार मनाते हैं। कोई हम अपनी तरफ से कोई भी रीति रिवाज नहीं करते हैं, जो प्राचीन रिवाज है हम उसी रीति रिवाज के अनुसार ही सब कुछ करते हैं। आपके यहाँ किस तरह से त्यौहार मनाया जाता है दिवाली, भैया दूज, धनतेरस का, आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए हमारे आयुष्मान हैं, अब इनको भी टीका लगेगा। ये बिटिया हैं, बड़ी बिटिया आयुष्मान को टीका लगा रही हैं। तो सब लोग को टीका फटाफट लग जाएगा। अभी छोटी बहन भी आ रही होगी बाबू को लेकर, तो वो भी टीका लगवाएंगे। हमारे यहाँ भैया दूज का पूजन सुबह व्रत रख के ही किया जाता है। हम लोग कुछ नहीं खाते पीते हैं जब तक पूजा नहीं होती, भाई को टीका नहीं हम लोग लगा देते हैं तब तक कुछ नहीं खाते हैं। व्रत रख के ही हम लोग भैया दूज की पूजा करते हैं। जब हम टीका लगा लेंगे, भाई को मिठाई खिला लेंगे, उसके बाद ही हम लोग कुछ खाएंगे। तो पूजा कोई भी होती है तो अगर हम लोग बिना खाए करें तो वो ज़्यादा अच्छी रहती है, ज़्यादा उत्तम होती है। ऐसी मान्यता है कि पूजा व्रत रहकर ही करनी चाहिए, चाहे जो पूजा हो। ये देखिए भाई बहन हैं, इतना लड़ते हैं, इतना लड़ते हैं कि हम आपसे क्या बताएं, लेकिन आज देखिए कितने शांत हैं। और ये हमारे माम, हमारे भैया की बिटिया है जो हमने आपको दिखाई थी, छोटी सी थी, अभी ये डेढ़ महीने की हुई हैं। तो देखिए ये टीका लगवा, लगा रही हैं। ये भैया हमारे अपनी गोदी में लेकर इनसे टीका लगवा रहे हैं। ये देखिए इनकी आंखें बंद हो रही हैं, सो रही हैं और टीका भी करती जा रही हैं। ये बहुत ज़्यादा सोती हैं, अभी इनकी आदत नहीं गई है, ये बहुत सोती हैं अब, क्योंकि अभी छोटी हैं तो इनका तो एक ही काम है, सोना सोना सोना। ये सिर्फ सोती रहती हैं। देखो आरती करने के समय इन्होंने आंखें खोल दी हैं। ये देखो बिटिया हमारी टीका कर चुकी हैं। कितना अच्छा लग रहा है बच्चों को देख करके कि बच्चे कितने खुश हैं। और ये बिटिया हमारी तो इतनी छोटी है तो वो भी पूजा कर रही हैं, उनको देख के हमको बड़ी हंसी आ रही है और बहुत अच्छा लग रहा है, मन में बहुत खुशी भी मिल रही है कि हमारी इतनी छोटी सी गुड़िया रानी ने टीका भी लगा दिया है। और ये छोटी बिटिया हैं वो भी टीका कर रही हैं। इनका काम बहुत जल्दी रहता है, फास्ट करती हैं, थोड़ा फटाफट मिठाई खिलाई, आरती उतारेंगी, बस इनका हो गया टीका, इनका काम ख़त्म हो गया। ये देखिए कितनी जल्दी इन्होंने टीका ईका कर लिया है। ये घर में सबसे फास्ट रहती हैं, बहुत जल्दी जल्दी अपना काम निपटाती हैं। इनको किसी भी काम करना बहुत जल्दी जल्दी इनको रहता है कि फटाक से इनका काम ख़त्म हो जाए। ये देखिए गुड़िया रानी का गिफ्ट है, ये बिटिया रानी के लिए लाए हैं आयुष्मान, तो ये बिटिया को देंगे। और हमारी सिस्टर का बेटा भी आ चुका है। देखिए कितना रो रहा है, ये बहुत ज़्यादा रो रहा है। इसका बिल्कुल भी मन नहीं है टीका कराने का, लेकिन देखिए आप लोग ज़बरदस्ती इनको टीका लगाया जा रहा है। ये टीका नहीं लगवाते हैं, मिठाई भी नहीं खाते हैं, पता नहीं इनका मूड क्यों ख़राब है ऐसे। तो ये बहुत खुश रहते हैं और टीका भी लगवाते हैं, लेकिन इस बार इनका कुछ मूड सही नहीं है। ये घर से आए हैं तो मुझे लग रहा है कि रास्ते से ही इनका मूड ख़राब है कुछ, इसीलिए ये रो रहे हैं, नहीं तो ये ऐसा नहीं करते हैं। लेकिन आज किसी वजह से इनका मूड सही नहीं है तो बहुत ज़्यादा रो रहे हैं, किसी से टीका नहीं करवा रहे हैं, बोल रहे हैं मिठाई भी नहीं खाएंगे, टीका भी नहीं लगवाएंगे। आप लोग देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा ये रो रहे हैं, लेकिन ज़बरदस्ती इनको टीका भी लगवाया जा रहा है, पैर छुआए जा रहे हैं। देखिए आप लोग, आज ये बिगड़े हुए हैं, किसी से टीका नहीं करा रहे हैं, बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं, गोदी में रुक नहीं रहे हैं। ये दौड़ते हैं, खेलते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन अभी इस टाइम ये पापा की गोदी से नहीं उतर रहे हैं। इतना ज़्यादा ये गुस्सा है और इतना ज़्यादा ये रो रहे हैं। कह रहे हैं मुझे टीका भी नहीं कराना है, मिठाई भी नहीं खानी है, मुझे कुछ नहीं करना है। और पापा को भी मार रहे हैं। पापा इनको लाड कर रहे हैं, दुलार कर रहे हैं, लेकिन ये किसी की बात नहीं मान रहे हैं। ये देखिए कितना रो रहे हैं।